एक बहतरिंग प्रजेक्टर हम कैसे चुने कौन सा important features हमें consider करना चाहिए कितना brightness, resolution या contrast ratio एक प्रजेक्टर में होना चाहिए इस वीडियो में हमने प्रजेक्टर को चार कैटेगरी में कैटेगराइज किया है according to the uses नमबर वन पीको प्रजेक्टर जिसे हम लग फॉकेट प्रजेक्टर भी बोलते हैं वह यूजिली चोटा साइज में होता है और वह computer screen या तो छोटा टीवी को replace कर सकते हैं नेक्स्ट है home theater projector जो आपके घर में fit होता है और इसे आप movie, tv programs या तो games खेलने के लिए यूज कर सकते हैं और नमबर थार्ड है business projector जो mostly हो जाता है presentation purpose के लिए नमबर फॉर्थ है large menu projectors जो usually stadium पे या तो movie theater पे यूज होता है तो ये चार projector में से आपको को सा projector चाहिए और उस projector में क्या features होना चाहिए इस video में मैंने detail में explain किया है तो सबसे पहले बात करते हैं brightness के brightness को आपने नापते हैं lumens में तो जितना जादा lumens होगा उतना आपका picture bright होगा अगर आप घर के लिए projector ले रहे हैं जहां पे आप ambient light को control कर सकते हैं तो आपके लिए 2000 ANSI lumens काफी होगा अगर आप business projector के साथ में जाना चाहते हैं जहां पे presentation outdoor होगा या तो कोई बड़ा hall में होगा जहां पे आप light को control नहीं कर सकते हैं तो आपको उस projector को चुदना चाहिए जिसमें brightest at least more than 3000 ANSI lumens हो और लार्ज बेन पोजेक्टर स्टार्ट होता है 10,000 से उपर up to 20,000 ANSI lumens और ये brightness के खेल में एक बड़ा configuration क्रिएट करकर रखा है manufacturer ने कई manufacturer स्रिफ lumens का यूश करते हैं और कई manufacturer ANSI lumens का यूश करते हैं अगर ANSI lumens है तो वो ज़्यादा faithful है मार्केट में कई सारे projector's है जो अपना paper performance को बढ़ाने के लिए brightness को lumens में ही दिखाते हैं जो दिखाएंगे around 4000 या तो 5000 lumens लेकिन actually अगर उसको देखा जाए ANSI lumens में तो वो आए गए around 400 ANSI lumens जो की around 10 times ज्यादा करके दिखाते हैं आप wisely projector को पिक करिए ताकि आपका pocket में भी ज्यादा बोज ना है next important point is resolution resolution means कितना color dots है आपके एक image में एक time था जब low resolution में भी आम लोग picture को enjoy करते थे लेकिन अब time है HD, Full HD और 4K जितना ज्यादा resolution होगा उतना ज्यादा आपका picture में detail और quality भी ज्यादा होता है इसका choice तो आपको खुद करना पड़ेगा कि आपको कौन सा resolution साथ में जाना चाहिए आपको market में कहीं सारे budget projector मिल जाएगा जो claim करता है कि वो 4K दिखा सकता है और इहीं पर लोग महुत धुगाखा जाते हैं और budget projector उठा लेते हैं 4K projector समझके आपको projector लेना है native resolution देखके लेकिन वो लोग 4K resolution इसलिए लिखते हैं अपने titles में क्योंकि वो 4K resolution को support करते हैं पर दिखाते नहीं है 4K content आप ला दो, projector में डाल दो उसको तोड़ मोड के छोटा करके वो अपने HD resolution में दिखा देगा पर क्या फैदा है फिर 4K resolution और HD resolution में जमीन अस्वार का फर्क होता है तो यह जरूर आप चेक कर लेना अगर एक अच्छा HD projector आपको चाहिए तो around 30,000 के आसपास अपको मिल जाएगा अगर फुल HD चाहते हो तो around 60 से above को मिलेगा अगर आपको 4K resolution चाहिए तो at least आपको वन लैक से उपर खर्च करना होगा इसके बाद बात करते हैं contrast ratio का सीथी भाषा में contrast ratio मतलब जो white color है वो dark color से कितना ज्यादा bright है तो इसमें क्या होता है कि ज्यादा contrast ratio होने से जो picture का dark color है वो deep black होगा और white color clear होगा लेकिन contrast ratio कम रहेगा तो picture washout दसा feel होगा बाल नीजी आपके projector में काफी contrast ratio है लेकिन room में light बहुत ज्यादा है तो वो contrast ratio का उतना effect आपको नहीं मिलेगा अगर room dark है तो contrast ratio का next level enjoyment मिलेगा तो अगर आप higher contrast ratio को साथ में जाओगे तो थोड़ा contrast ratio loss भी होगा भी तो आपको एक अच्छा quality picture मिलेगा अब बात करते हैं display technology के projector के अंदर में एक छोटा सा display panel होता है जिसका image को light source से बड़ा wall में display किया जाता है और यह display technology तीन तरह के आते है DLP LCD और LCOS display technology DLP Digital Light Processing यह projector में छोटे-छोटे micro mirrors होता है जो light को reflect करके screen तक पुछाता है और यह mirrors moving parts होता है जो अपने angles को continuously adjust करते रहते है that means moving parts है जिसके वजय से थोड़ा noise बढ़ जाता है लेकिन picture quality बहुत ही बढ़िया मिलता है और यह सारे projector का high contrast ratio होता है next है LCD projectors जिस पे कोई भी moving parts होता नहीं है जिससे power consumption कम होता है और यह projector का brightness थोड़ा जादा होता है compared to DLP projectors तो दोनों को compare करें तो picture quality DLP projectors का better होता है than LCD projectors और थर्ड तरह के display technology है LCOS liquid crystal on silicon और यह display technology एकदम best quality produce करता है और यह technology DLP और LCD का combination से बनता है अगर आपके budget थोड़ा उपर है तो आप DLP के साथ में जा सकते है और उससे थोड़ा उपर है तो आप LCOS के साथ में जा सकते है next बात करते है projector lamp की projector lamp चार तरह के आते है metal halide lamp, LED lamp, laser technology और hybrid technology mostly जो average projectors होते हैं उस पे metal halide lamp आता है जिसका lamp life company claim करता है around 10,000 to 15,000 की आसपास और ये lamp का picture quality बहुत ही बढ़िया आता है high contrast issue के साथ में दुसरा होता है LED lamp जिसे हम लोग बोलते है almost maintenance free इसका lamp life कहीं कहीं company claim करता है around 50,000 hours पर ये comparatively कम bright होता है और contrast issue भी कम होता है और ये सारे LED projectors को आप दिन भर चला सकते हैं क्योंकि इसका lamp life बहुत जादा है और ये बहुत कम power consume करता है नेक्स्ट है laser technology जिसका lamp life more than 30,000 hours है और कई company तो इसे maintenance free भी claim करते हैं और ये projectors का contrast issue और brightness metal light और LED projector से जादा होता है नेक्स्ट है hybrid technology जो laser और LED technology का combination है और ये projector सबसे best quality produce करता है इसका high contrast issue और brightness होता है पर इसका दाम भी बाकि सारे technology से जादा होता है next बात करते है screen size अगर आप घर के लिए projector ले रहे है तो आपको around 150 inch तक highest screen size का साथ में जाना चाहिए लेकिन कई सारे budget projector में आपको मिल जाएगा 300-400 screen size बता रहा है पर ऐसा होता नहीं है वो around 100 या तो 200 आसपास ही बैतर होता है उससे जादा आप बढ़ा दोगे तो वो picture quality आपको नहीं मिलेगा screen size के साथ में related है through distance मतलब आपके screen और projector के बीच में कितना दूरी है कई सारे projectors है जो around 5 meter दूर से 100 inch का screen को produce करता है अगर आपका रूम छोटा है तो आपको उतना बढ़ा screen नहीं मिलेगा जितना specification में लिखा हुआ है तो उसके लिए आपको short through projector के साथ में जाना चाहिए जो around 2 meter या तो 3 meter के अंदर ही 100 inch to 150 inch का display दे सकता है और उससे भी बैतर है latest ultra short through projectors जो दिवाल से सटके ही 150 इंच का big screen प्रवाइड कर सकता है प्रजेक्टर लें से पहले आप अपना rule size को जरूर ध्यान देना ताकि आपके लिए बैतर प्रजेक्टर आप ले सके नेस्ट बात करते अब अब जादा है मतला बहुत ही हाई आप प्रजेक्टर को रखे हो और डिस्पले आपका बहुत ही नीचे है तो जो एंगल आप प्रजेक्शन को मेंटेन करने के लिए आपको किशन करेक्शन जादा वाला देखके लेना है जैसे कि अप टू 40 डिगी तो 50 तक अगर अग अब को पता है कि कौन सा गेशिट आपके रहता है और वो पोट क्या आपके यह सपूर करता है कि नहीं थाएं मकर नेक्स को जो किछेटर करना है और कुछ भी इसे मालूम नहीं है और जो semi smart projectors होते हैं वो थोड़ा smart होता है जिसमें Wi-Fi और Bluetooth enabled होता है Wi-Fi है यानि आप इपना phone का content को easily big screen में cast कर सकते हैं Next आता है Android Projectors Android Projectors का सबस्क्राइब बेनिफिट यह है कि आप Play Store से अपना मन चाहे एक्टेशन डाउलोड करिए और directly आप projectors में enjoy कर सकते हैं कहीं सारे लोग comment करके मुझे यह पूछते हैं कि क्या हम Amazon Prime, Hotstar या तो Netflix को अपने phone से wirelessly projector का big screen में cast कर सकते हैं या नहीं Answer है big no आप नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह सारे app mirror cast को allow करते ही नहीं है यह app को open करके आप even screenshot भी नहीं ले सकते यह company अपने content को बचाने के लिए इसा policy अपनाते हैं तो solution क्या है तो अगर आपको OTT platform को enjoy करना है तो आपको android projector के साथ में जाना चाहिए अगर आपको सच भी अपने projector को smart बनाना है तो आप एक scanner projector लेजिए जिसका picture quality बहुत ही अच्छा है और एक android box ले लेजिए आपको projector smart बन जाएगा इस पे आप जो मर्जी वो देख सकते हैं कोई restriction नहीं कुछ नहीं next बात करते है sound quality की कहीं सारे projector में आपको embedded speaker मिल जाएगा पर कहीं लोग इसे consider करते हैं तो मेरी माने तो आप sound quality को बिल्कुल consider ना करें वो just simple एक feature है आपको कहीं कहीं जगा help करेगा यह पता करने लिए कि सच में को सा content चल रहा है आप एक big screen content को enjoy कर रहे हैं और theater का मजा घरे मटके ले रहे हैं तो आपको छोटा सा पिद्दो सा sound मजा नहीं आएगा तो मैं recommend करूँगा आपको कि आप dedicated speaker system के साथ में जाईए ताकि आप big screen साथ में theater जैसा feeling enjoy कर सकें नेक्स्ट है projector screen क्या हमें projector screen मेंना चाहिए क्या projector screen matter करता है हाँ projector screen matter करता है अगर हम लोग एक good quality screen use करें तो उसमे picture quality बहुत ही ज्यादा enhance होता है अगर आप high end projector के साथ में जा रहे हैं तो आपको must एक projector screen साथ में जाना चाहिए लेकिन अगर आप budget projector के साथ में जा रहे हैं तो आप एक simple काम करिए wall में white paint मार दीजिए काम चल जाएगा क्योंकि अगर आपको प्रोजेक्टर ही स्रिफ 5-6000 का आएगा तो आप एक 5-6000 का screen तो लेंगे नहीं ऐसा नहीं है कि white wall में clear नहीं आता है क्लियर आता है और अच्छा भी आता है पर best quality के लिए screen अच्छा है इसके बाद बात करेंगी warranty के नहीं सारे प्रोजेक्टर में दो साल के या तो तीन साल के warranty आता है प्रोजेक्टर का warranty define करता है कि वो प्रोजेक्टर कितना durable है next most important factor है after sales support कहीं सारे पंपन्य ऐसा होता है कि प्रोजेक्टर बेच दिया तो उसका काम खतम आपको after sales support नहीं मिलेगा मैं आपको recommend करूंगा कि आप थोड़ा सा review चक कर लेजिए कि उस company का after sales support कैसा होता है आप इसे कहीं लोग यह ढूंते है कि क्या आपके खुद के city में ही वो service center है यह नहीं है पर प्रोजेक्टर के case में यह important बिल्कुल नहीं है क्योंकि वो छोटा है portable है और उतना जल्दी वो खराब होता भी नहीं है दो साल में या तो तीन साल में एक बार कुछ maintenance आ जाए तो इससे आप easily pack करके जहां मर्जी वहाँ easily career कर सकते हैं तो यह था वो कुछ important points जिसे आपको जरूर consider करना चाहिए एक projector लेने से पहले I hope मैं आपके सारे questioning answer दे दिया है तब भी आपको कोई doubt है आप मुझे नीचे comment कर सकते हैं मैं उसका reply जरूर करूंगा हमने category wise कुछ बहतरी projector को description में दिया है आप चाहे तो वहाँ से भी projector चुन सकते हैं